तो हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel group study point में। दोस्तों, हम लोग LUCENT का SOLUTION कर रहे हैं जिसमें अलजेब्रा को पूरी तरह से समाप्त कर चुके हैं। आप जाके देख लीजिए, हम प्लेलिस्ट बना दिए हैं, ठीक है। सभी क्वेश्चनों को ट्रिक से बनाया गया है, आप देखेंगे तो आपको अच्छा लगेगा। और गाइज उसके बाद हम लोग ट्रिगो का सीरीज शुरू किए थे जिसमें आइडेंटिटीज़ वाला ख़त्म हो चुका है, जनरल SOLUTION खत्म हो चुका है और इन्वर्स भी खत्म हो चुका है, ठीक है। और properties of triangle last chapter है तो इसको ख़त्म कर दिया जाएगा, ओके। तो गाइज चलते हैं क्वेश्चन पे, और इस सभी क्वेश्चनों को ट्रिक से बनाया गया है, इसके पहले जाके देख लीजिए, आपको अच्छा लगेगा। और गाइज ये क्वेश्चन है कि त्रिभुज ए बी सी में ए है आपका थ्री, बी है फोर और साइन ए है थ्री बाई फोर, तो एंगल बी पूछ रहा है। तो गाइज आपको कुछ नहीं करना है, आपको साइन रूल याद होना चाहिए। साइन रूल होता है ए बटा साइन ए बराबर बी बटा साइन बी बराबर सी बटा साइन सी बराबर टू आर होता है, तो वो फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए। तो यहाँ पे बी पूछ रहा है तो कुछ नहीं करेंगे गाइज, ए बट्टा साइन ए बराबर बी बट्टा साइन बी, ओके। आपका ये फार्मूला का यूज़ करेंगे और आ-, आंसर निकालेंगे। तो गाइज जो दिया था उसका हम फार्मूला यूज़ किए हैं, ठीक है। तो ए कितना दिया है गाइज, थ्री, ओके। और साइन एंगल कितना दिया है, साइन ए का मान कितना दिया है यहाँ पे, थ्री बाई फोर। तो गाइज ये थ्री बाई फोर ऐसे लिख देने, मतलब ये उल्टा करके भी लिख सकते थे, लेकिन ठीक है कोई बात नहीं। यहाँ पे बी का मान कितना दिया है गाइज, <clears throat> four, और आपका साइन बी निकालना था, ओके, साइन बी। तो गाइज ये ऊपर जाएगा, ठीक है, तो आपका हो जाएगा कितना, बारह बाई थ्री, ठीक है। और ये आपका हो जाएगा कितना, फोर साइन बाई। अब गाइज ये कटा देंगे आराम से, कितना, चार तिहाई बारह, ये तीन से तीन कट जाएगा, यानी साइन बी का जो मान आएगा गाइज वो आपका वन आएगा। और वन गाइज साइन में किसका मान होता है आपका, तो आप सभी को पता है कि 90 में मान होता है। साइन ये वन नाइन्टी का मान होता है, तो आराम से गाइज आंसर आपका क्या हुआ 90, जिसको पाई बाई टू भी लिख सकते हैं, बट 90 आंसर में दिया है तो आप बी वाला होगा। ओके गाइज चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। गाइज दो नंबर क्वेश्चन बोल रहा है किसी त्रिभुज की भुजाएँ दो तीन एवं, अ, रूट उन्नीस है, तो उस त्रिभुज की सबसे बड़ी कोण का माप क्या होगा। तो गाइज आप बताइए इसमें सबसे बड़ा कौन है, ए है, बी है या सी है। ऑफ कोर्स आपका सी सबसे बड़ा है, तो आपका कोसाइन वाला फार्मूला याद होगा गाइज, क्या होता है, कॉस सी, जो पूछता है वो माइनस होता है, तो कैसे, A square plus B square, और जो पूछता है गाइज वो माइनस होता है, सॉरी स्क्वायर, ये आपका टू ए बी। इसी फार्मूला पर ये बनाइए, आपका आंसर आ जाएगा। तो गाइज क्या है, ए स्क्वायर, ए कितना है गाइज फोर, बी कितना है गाइज थ्री का स्क्वायर नाइन, और सी कितना है उन्नीस, ओके। और ये गाइज कितना हो जाएगा टू अपॉन ए कितना है आपका टू, और आपका बी कितना है थ्री, तो ये कर दीजिए गाइज, ये तेरह, ये उन्नीस, ये कितना हो जाएगा तीन छः बारह, ओके। और इसको कीजिए गाइज तो कितना हो जाएगा आपका छः माइनस छः हो जाएगा और ये आपका बारह। इसका मतलब गाइज जो कॉस सी आ रहा है वो कितना आ रहा है, माइनस वन बाई टू, और कॉस में minus one by two guys किसका मान होता है, कॉस एक सौ बीस का मान होता है, ठीक है। तो ये आपका 120 कहीं दिया है, ये आपका B number, okay. Cos C मतलब कॉस में जो मान होता है वन माइन वन बटा टू में माइनस में, तो वो कॉस 120 का मान होता है, ठीक है। इसको तोड़ के देख भी सकते हैं, जैसे 90 प्लस तीस कर कीजिएगा तो माइनस में ही आएगा, इसको तोड़िएगा तो आपका कॉस में वन बाई टू माइनस में 120 का मान होता है, तो डायरेक्ट आपका 120 आपका आंसर होगा। चलते हैं गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन पे। गाइज तीन नंबर क्वेश्चन बोला है किसी त्रिभुज की भुजाएँ सेवन, फोर रूट थ्री एवं रूट थ्री है, तो इस त्रिभुज की सबसे छोटा कोण का माप क्या होगा। तो गाइज ये देखो सबसे छोटा इसमें से कौन है, ये ए, ये आपका सेवन है, ये बी है, तो ये कितना है गाइज, अगर फोर गुने आप गुना कीजिएगा one point seven three two में तो कितना हो जाएगा ये आपका सिक्स पॉइंट एट, ओके। इसको अगर गुना करके लिखे हैं, और रूट थ्री कितना हो जाएगा गाइज आपका थ्री पॉइंट फाइव। तो गाइज हमको ये बताइए कि सब ए, तीनों में ए बी और सी में सबसे छोटा कौन कौन है। तो गाइज आपको सबसे छोटा थ्री पॉइंट फाइव मतलब रूट तेरह है, ठीक है, तो यानी सी, तो कॉस साइन फार्मूला लगा दीजिए और आंसर निकाल दीजिए। कॉस सी क्या होता है गाइज, अभी इसके पहले वाले बताए हैं ए स्क्वायर बी स्क्वायर और माइनस सी स्क्वायर बट्टा टू ए बी, ओके। और पुट कीजिए आपका आंसर मंगाइए। ये कितना है गाइज, सात का स्क्वायर उनचास, ओके। और इसका कीजिएगा गाइज तो कितना हो जाएगा, चार का स्क्वायर सोलह, सोलह अड़तालीस, फोर्टी एट, ये हो जाएगा तेरह, आपका टू इंटू ए कितना है सेवन, और ये फोर रूट थ्री। जब इसको आप हल कीजिएगा गाइज तो आपका आंसर आ जाएगा थ्री बाई टू, ओके। जो कॉस में रूट थ्री बाई टू किसका मान होता है, तो गाइज कॉस में रूट थ्री बाई टू किसका मान होता है, थर्टी का मान होता है, आई आई थिंक थर्टी का होता है। तो आप देख लीजिएगा सॉल्यूशन करके, ओके। तो चलते हैं गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन पे। गाइज ये वाला क्वेश्चन तो सीधे सीधे फार्मूला है, ओके। तो ये आप देख लीजिएगा क्या फार्मूला होता है, नहीं तो बोलिएगा तो इसका सॉल्यूशन भी हम कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। गाइज क्या होता है, ये डेल्टा लिखा है, ओके, लिखा है S minus C into S minus A बटा डेल्टा। तो इसका सीधा सीधा फार्मूला गाइज होता है टेन बी बाई टू, ठीक है, सीधे सीधे फार्मूला होता है। बट इसको आप सॉल्यूशन करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये डेल्टा को आप क्या लिख सकते हैं, हीरोन सूत्र पढ़े हैं गाइज, टेंथ क्लास से ही है हीरोन सूत्र, S into S minus A होता है, S into S minus B और S into S minus C होता है, ओके। तो ये गाइज डेल्टा का मान दे दिया है, तो इसके नीचे यही चीज़ और रख दीजिए, क्या है एस माइनस सी आपका एस माइनस ए अपॉन में क्या है S into S minus A, S into S minus B और S into S minus C. तो गाइज क्या है, एस माइनस सी यहाँ भी है, तो ये वाला इससे कट गया, एस माइनस ए इससे ये कट गया। गाइज बचा क्या, तो गाइज जो बचा है वो यहाँ पे आप लिख दीजिए। क्या बचा है आपका, एस माइनस सी और एस माइनस ए, ओके, और आपका नीचा S into S minus B, यही ना बचा है खाली। ये ऊपर कट गया, रूट से कटा है तो इसलिए एस माइनस सी बचा, एस माइनस ए बचा, और ये खाली एक नीचा बच गया था तो S into S minus B, S वाला। अब गाइज ये वाला फार्मूला आप देख लीजिएगा किसका होता है, टेन बी बाई टू का होता है, ओके। तो आप देख सकते हैं फार्मूला, ये डायरेक्ट फार्मूला होता है, ठीक है। तो इसको आप सॉल्यूशन मत कीजिएगा एग्जाम में, डायरेक्ट याद कर लीजिएगा। ओके गाइज, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो गाइज ये वाला क्वेश्चन जितना भी है ना वो सब फार्मूला है। लिखा है निम्नलिखित में कौन ए बी सी के क्षेत्रफल के बराबर होगा। तो गाइज कुछ नहीं करना है, ये सी वाला होगा one by two B C sine A, ठीक है, ये पाइथागोरस थ्योरम से निकला है, ठीक है। तो ये डायरेक्ट फार्मूला होता है गाइज, और एग्जाम में आपको वो प्रूव करने के लिए नहीं देगा, आपको याद करना पड़ेगा कि त्रिभुज के ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, तो root one by two B C sine A. और गाइज क्या है, निम्नलिखित में कौन साइन ए के बराबर होता है, ये भी फार्मूला है गाइज, तो इसका भी सी होगा, टू डेल्टा बटा बी सी। और गाइज सेवन नंबर पूछा है निम्नलिखित में कौन सा सत्य है, तो गाइज ये भी सी होगा, आर बराबर ए बी सी बराबर फोर डेल्टा, ठीक है गाइज। इसमें कुछ करना नहीं था, ये फार्मूला है, फार्मूला तो आपको याद होना चाहिए कम से कम। ओके गाइज, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। गाइज ये वाला भी क्वेश्चन भी फार्मूला है, लिखा है त्रिभुज A B C tan A minus C by two निम्नलिखित में किसके बराबर होगा। तो गाइज ये भी फार्मूला है, ठीक है, इसमें भी गाइज कुछ नहीं करना है, ये भी आपका ये वाला फार्मूला है, ए माइनस सी बटा A plus C cot B by two, ये फार्मूला है गाइज, ये आप याद करके जाइएगा एग्जाम में कि tan A minus C by two का फार्मूला गाइज क्या होता है, तो A minus C by A minus C बटा A plus C cot B by two. Okay guys, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो गाइज ये वाला क्वेश्चन है कि त्रिभुज ए बी सी में ए बी पाँच है, ए सी बारह है और बी सी आपका थर्टीन है, तो ए से बी सी की दूरी क्या होगा। मान लो कि गाइज एगो त्रिभुज है, ओके ठीक है, जहाँ पे ये ए, ये बी, ये सी, कुछ भी मान सकते हो, उल्टा बी और ये सी, ठीक है गाइज। तो गाइज ए और बी का इस कितना है, ए और बी पाँच है, ये बारह है और ये थर्टीन है। तो आराम से गाइज क्या दिया है, ए का मान दे दिया है, बी का मान दे दिया है, तो हमको एस निकालना है। तो आराम से इसको कर दीजिए गाइज, क्या होता है फाइव प्लस बारह प्लस थर्टीन अपॉन ये आपका टू, ओके। जब आप कीजिए तो कितना होगा, बारह, तीन दो पाँच, पाँच और पाँच दस, ये हो जाएगा आपका तीन दो पाँच, ओके, और एक दो और ये आपका कितना वेट, तीन दो पाँच, एक दो और सात पाँच कितना वन, क्या हो गया, कहीं गलत हो गया क्या गाइज, कुछ मिस्टेक करेंगे आपका होगा। अच्छा तीन दो पाँच, ओके पाँच पाँच आपका दस शून्य और एक एक दो एक तीन, थर्टी अपॉइंट टू, ये फिफ्टीन। ओके गाइज फिफ्टीन आ गया। अब गाइज क्या करना है, इस, अब ये फार्मूला हीरोन्स फार्मूला आपको पता होगा गाइज क्या होता है, S into S minus A, okay तो लगाते हैं S into S minus A, S into S minus B और S into S minus C, okay. अब आराम से रख दीजिए गाइज, फिफ्टीन, फिफ्टीन माइनस ए कितना है फाइव, ओके, और फिफ्टीन माइनस बारह ये, और फिफ्टीन माइनस आपका थर्टीन तेरह, ठीक है, ये आपका रूट है। तो आप इसको सॉल्व कीजिए गाइज, कितना हो जाएगा पंद्रह गुना ये हो जाएगा दस गुना ये हो जाएगा कितना पंद्रह में से बारह जाएगा गाइज कितना होगा थ्री, और ये पंद्रह में से तो ये आपका टू, तो ये गुना कीजिए गाइज तो आपका आराम से कितना आएगा थर्टी, ओके ये आपका थर्टी आएगा, तीन दूना छः, छः दस और दस, ये थर्टी, थर्टी दस और ये पाँच थर्टी। उसके बाद गाइज क्या करना है, कहाँ से कहाँ से दूरी पूछ रहा है, ए से बी सी की दूरी, तो आराम से गाइज क्या करेंगे, वो फार्मूला होता है वन बाई टू, कहाँ से दूरी पूछ रहा है बी सी, तो कुछ नहीं करेंगे गाइज वन बाई टू और ये थर्टी दे दिया है आराम से पंद्रह, ये आपका आंसर। कुछ तो मिस्टेक हो रहा है गाइज, देखते हैं क्या मिस्टेक हो रहा है, कुछ तो मिस्टेक हो रहा है, क्या हो रहा है, ये आपका ये रूट में आ जाएगा तो थर्टी आ जाएगा, और क्या मिस्टेक हो रहा है, ए से बी की दूरी, ओके ये तो थर्टी है, अपॉन में क्या है, ए से बी की दूरी, ए से बी सी की दूरी, तो वन अपॉन थर्टी। यहाँ पे हो रहा है कुछ मिस्टेक, मिस्टेक हो रहा है, ए से बी की दूरी कितना है वन अपॉन यहाँ पे थर्टी, यहाँ से ए से पूछ रहा है ना, ए कितना दिया है, ए आपका थर्टीन दिया है, बोल रहे थे कहाँ मिस्टेक हो रहा था, थर्टीन, और ये कितना है आपका थर्टी। जब आप गुना कीजिएगा गाइज तो आपका आंसर गुना कीजिए तो इसका आंसर कितना आएगा गाइज सिक्सटी अपॉन थर्टी, गुना करके देख लीजिएगा गाइज, ये सिक्सटी अपॉन थर्टी जो आपका आंसर होगा। ओके देख चलते हैं गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन पे। गाइज अगर ये वाला क्वेश्चन जो लिखा है त्रिभुज ए बी सी में B plus C cos A plus cos C plus A cos B और plus A plus B cos C निम्नलिखित में किसके बराबर है, ठीक है। अगर आप ट्रेडिशनल मेथड से बनाते हैं तो बहुत टाइम लगेगा और आपका कैलकुलेशन भी गड़बड़ा जाएगा, ठीक है। तो गाइज देखिए ये कॉस ए है पहले बी में गुना होगा, और कॉस ए है ये सी में भी गुना होगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा सी ए, मतलब बहुत ट्रेडिशनल मेथड हो जाएगा, ठीक है। तो मेरे लिए जो गाइज जो ट्रिक होता है ए बराबर बी और बराबर सी, इस सबको क्या मान लीजिए वन मान लीजिए, पुटिंग रख दीजिए भाई, थ्रो थ्रो मेथड रख दीजिए, हिट एंड ट्रायल रख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। तो ए और बी और सी क्या रखें गाइज, वन रखें, और एंगल रख दीजिए आप सिक्सटी, ए भी बी भी और सी भी, एंगल रख दीजिए आपका सिक्सटी। जब गाइज बी प्लस सी क्या हो जाएगा आपका टू, ओके। और कॉस ए, ए में क्या रखना है गाइज सिक्सटी, और कॉस सिक्सटी का मान गाइज कितना होता है वन बाई टू, ओके, ये समाप्त। प्लस सी प्लस ए मतलब सी प्लस ए कितना है टू हो जाएगा आपका, और कॉस सिक्सटी का मान कितना वन बाई टू, प्लस उसी तरह ए प्लस बी कितना हो जाएगा टू गुना कॉस सी का मान वन बाई टू। तो गाइज कुछ नहीं करना, इसको इससे काट दीजिए, इसको इससे काट दीजिए, इसको इससे काट दीजिए, आपका one plus one plus one इसका मतलब थ्री। अब ऑप्शन में पुट कर दीजिए, जो हम मेरा थ्री दे रहा है वही आपका आंसर हो जाएगा गाइज। तो आप विद इन ए सेकेंड में इसका आंसर निकाल लीजिएगा। जैसे आपका आंसर ये देखिए ए बी और सी आप वन वन माने हैं तो ये आपका थ्री दे रहा है, ओके गाइज। और नहीं तो ये, ये दो मतलब सेटिस्फाइड हो गया आपका, ये भी हो सकता है A square B square C square, ये भी आपका थ्री हो सकता है। तो एक ये मेथड हो गया, ठीक है, एक ये मेथड हो गया, ये हम अलग भी पुट कर सकते थे लेकिन ठीक है। अगर हम ए का मान, ए का मान वन, बी का मान वन और सी का मान कुछ अलग पुट करते ना गाइज, जैसे दो पुट करते तो देखो कि ऑप्शन समान समान नहीं हो जाता, क्योंकि सी का स्क्वायर कितना हो जाता आपका चार हो जाता, लेकिन यहाँ सी कितना होता दो ही रहता, तो आपका आंसर ये सी वाला ही होता है, ओके गाइज। और नहीं तो वो वाला मेथड है ही है ट्रेडिशनल मेथड, उससे आप बना लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। क्या कीजिएगा, कॉस ए में बी से गुना कीजिए, जैसे हम डायरेक्ट यहाँ पे लिख देते हैं A cos B plus cos B, okay, plus C लिखा है आपका, ये ए है, सॉरी ए, और ये क्या हो जाएगा सी कॉस बी, आपका ए कॉस बी गुना कर रहे हैं, सब में गुना कर रहे हैं अलग अलग, इसमें बी से गुना किए, फिर ए से गुना किए, फिर इसमें कॉस सी में गुना किए, फिर ए में करेंगे, ऐसे करते करते जाएंगे गाइस, बहुत आपका टाइम लग जाएगा। जैसे बी में आप करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका, ऐसे ही करते करते आपका आ जाएगा। तो इसका फार्मूला गाइस होता है ए, इसका फार्मूला होता है आपका बी, और जो आने वाला है जो करेंगे उसका होता है सी, ठीक है। तो A plus B plus C जो आपका आंसर सी वाला होगा। चलते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आपको दो मेथड बता दिए हैं, ठीक है, दोनों में से जो मेथड आपको अच्छा लगे वो बनाइएगा। गाइज ये तीन जो द, दसवां क्वेश्चन बनाया है, दस नंबर वाला क्वेश्चन, वो ग्यारह ग्यारहवा ही है। जो मैंने ट्रिक बताया था, क्या बताया था गाइज, ए का, ए को, बी को और सी को क्या मानना है, वन मानना है, ओके। और एंगल को क्या मानना है, इसको सिक्सटी मानना है। तो देखो गाइज, अगर साइन ये बी है ना, ये बी है, तो आप इसमें वन रखिएगा तो वन माइनस वन आपका जीरो आ जाएगा, प्लस इसमें भी वन माइनस वन रखिएगा तो आपका जीरो आ जाएगा, इसमें भी वन माइनस वन रखिएगा तो आपका जीरो आ जाएगा। तो zero zero plus zero plus zero आपका ए वाला होगा, ठीक है। ये तो मेरा ट्रिक वाला मेथड हुआ, शॉर्टकट मेथड जो सब चीज़ पे अप्लाई होगा, मतलब सब एंगल पर रखने वाले क्वेश्चन पे अप्लाई होगा। ये तो आपका शॉर्टकट मेथड होगा। अगर आप चाहते हैं कि ट्रेडिशनल मेथड से बनाए, दस मिनट ले, टाइम ले, तो आपका वो वाला मेथड है, कोसाइन वाला फार्मूला याद कीजिए, चाहे साइन वाला formula, sine A ओके, और आपका बी साइन बी और ये C sine C. Okay guys, जहाँ पे जो कांस्टेंट है ना, ये फार्मूला होता है, ए का क्या होता है आपका के साइन ए, बी का क्या हो जाएगा के साइन बी और सी का क्या हो जाएगा के साइन सी। आप पुट कीजिए, आपका आंसर जीरो ही आएगा। ओके गाइज, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आपको दोनों मेथड बता दिए। गाइज ये वाले क्वेश्चन में भी वही ट्रिक लागू होगा जो मैंने बताया है। क्या करना है गाइज, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन है तो क्या करना है, ए बराबर वन, बी बराबर वन और सी बराबर वन, और एंगल का क्या मानना है सिक्सटी, आपका एंगल क्या मानना है सिक्सटी, ओके आपका एंगल क्या मानना है सिक्सटी, सब में सिक्सटी मानेंगे। तो गाइज जब भी वन में से वन जाएगा गाइज तो यही जीरो होता है, साइन जीरो का मान आपका जीरो। यहाँ क्या करेंगे, वन में से वन, साइन जीरो का मान जीरो। उसी प्रकार गाइज ए, ए में से वन में से वन जाएगा तो जीरो, साइन जीरो का मान जीरो, तो जीरो प्लस जीरो आपका आंसर जीरो। इस टाइप के क्वेश्चन करने का गाइज यही ट्रिक होता है, नहीं तो आपको ट्रेडिशनल मेथड भी इसके पहले वाले क्वेश्चन बता चुका हूँ, ठीक है। लेकिन आपको एयरफोर्स का तैयारी करना है, चाहे जिस डिफेंस का लेवल का नेवी का तैयारी करना है, तो गाइज ऐसे बनाना पड़ेगा, नहीं तो बोर्ड मेथड तो सब बच्चा भी बना लेता है, ठीक है। बोर्ड में बोर्ड बोर्ड वाला मेथड गाइज जो टेंथ इलेवेंथ पास किया है, ट्वेल्थ पास किया है, वो भी बना लेगा, ठीक है। लेकिन आप लोग एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं तो ऐसे बनाना पड़ेगा। गाइज चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। गाइज ये वाला क्वेश्चन देखो, लिखा है त्रिभुज ए बी सी की भुजाएं एक्स वाई एवं ये दिया है root under S square plus Y square plus X Y, तो सबसे बड़े कोण की माप क्या होगी। तो गाइज देखना है कि इसमें सबसे बड़ा है कौन। देखिए सबसे बड़ा आपको ये वाला दिख रहा है, तो सी दिख रहा है सबसे बड़ा, तो कॉस सी का फॉर्मूला आपको पता होगा गाइज क्या होगा, जो सी पूछता है उसको माइनस कर देते हैं, तो A plus B, A square plus B square minus C square, ये क्या हो जाएगा टू ए बी, ये आपका फॉर्मूला हो गया। और इस फॉर्मूला को पुट कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो गाइज जब पुट कीजिए तो कॉस सी, ठीक है, अब क्या हो जाएगा गाइज, ए कितना है आपका एक्स का स्क्वायर वाई का स्क्वायर और ये माइनस में है, जब इसका स्क्वायर होगा तो सभी माइनस में होगा, तो क्या हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस माइनस में हो जाएगा सब, A square minus Y square ये हो जाएगा एक्स वाई, और अपॉन में क्या हो जाएगा आपका टू एक्स वाई। अब गाइज देखो ये वाला ये वाला ये वाला कट गया, तो बचा क्या, अब देखो एक्स वाई से एक्स वाई भी ये कट गया, तो ऊपर माइनस वन बचा, तो कॉस सी आपका कितना आ रहा है माइनस वन बाई टू, और कॉस सी या minus one by two guys किसका मान होता है वन ट्वेंटी का, जो कि आपका सी नंबर दिया है। I hope आपको समझ में आया होगा। चलते हैं गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो गाइज ये वाला क्वेश्चन देखो, लिखा है कि त्रिभुज ए बी सी में ए बराबर सोलह है, बी बराबर बारह है, तो बी और एंगल बी थर्टी हो तो कोण ए बी का माप निम्नलिखित में किसके बराबर होगा। तो गाइज कुछ नहीं करना है, ये भी बनाओ साइन एंगल का फॉर्मूला रख के, साइन वाला फॉर्मूला रख के। तो क्या होता है guys full formula sine A बी साइन बी, ठीक है। तो गाइज ए कितना दिया है गाइज, सोलह दिया है, ओके। ए साइन ए नहीं दिया है एंगल का मान, बी का एंगल का मान दिया है। अब बी कितना दिया है, बारह, और साइन बी, आपका साइन बी मतलब साइन थर्टी का मान कितना होता है, वन बाई टू, और ये वन बाई टू होता है ना, ये टू इसके ऊपर जाएगा तो कितना हो जाएगा, बारह दूना चौबीस, तो डायरेक्ट इसको चौबीस लिख दिया जाए, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है गाइज। अब यहाँ से कटाने वाला है तो काट भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, काट दीजिए, आठ तिरी का चौबीस, आठ दूना सोलह, ठीक है। तो ये डायरेक्टली आ जाएगा आपका साइन ए बराबर कितना, two upon three, okay, two upon three. अब गाइज एंगल ए निकालना है, ठीक है, मतलब इनवर्स में आंसर दिया है तो हमको इनवर्स में आंसर निकालना है। तो ए बराबर कितना हो जाएगा गाइज आपका sine inverse two upon three, ये रहा आपका आंसर। I hope आपको अच्छा लगा होगा। चलते हैं गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन पे। गाइज ये वाला क्वेश्चन देखो पंद्रह नंबर, किसी त्रिभुज में का कोण वन अनुपात टू अनुपात थ्री के अनुपात में हो तो उन कोणों के सम्मुख भुजाओं के बीच का अनुपात क्या होगा। तो गाइज कुछ नहीं करना है, एक्स मान लो क्या है वन अनुपात टू अनुपात ये थ्री अनुपात, क्या मान लो एक्स मान लो, क्या हो जाएगा, ये एक्स हो जाएगा आपका, ये टू एक्स हो जाएगा आपका, ये थ्री एक्स हो जाएगा, तीन कोणों की भुजा एक सौ अस्सी डिग्री होता है, ओके। तो गाइज यहाँ से निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन दो पाँच, ये सिक्स एक्स वन एट्टी और एक्स बराबर कितना हो जाएगा छः थ्री अठारह तीस, ओके। अब गाइज क्या करना है, या ये थर्टी आया है ना तो एक्स का मान जो जो जहाँ रखे हैं वहाँ पुट कर देना है। तो यहाँ एक्स का थर्टी रखेंगे तो थर्टी, तो आपका वन साइन में क्या हो जाएगा आपका थर्टी, तो आपका वन अपॉइंट टू, ठीक है। और ये गाइज क्या हो जाएगा, ये दो से गुना करेंगे साठ, साइन साठ का मान कितना रूट थ्री बाई टू, और फिर साइन इसमें पुट करेंगे गाइज क्या थ्री में, तो छः थ्री अट्ठाईस, ये वन वन आ जाएगा। अब गाइज क्या करेंगे, वन बाई टू से भाग देंगे, चाहे कॉमन ले, वन बाई टू कॉमन ले लो सबसे अच्छा, तो ले लोगे तो वन आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा रूट थ्री और ये आपका आ जाएगा टू, जो कि आपका आंसर वन वन पात थ्री अनुपात ये आपका टू। कौन दिया है गाइज, आपका दिया है ये डी वाला। ओके गाइज, I hope आपको समझ में आया होगा। कुछ नहीं किए हैं, एक्स मान लिए हैं, उसके बाद वन एटी मतलब थ्री एट वन एटी से मतलब कटा दिए हैं, ठीक है, तो आपका थर्टी आ गया है, और जो माने हैं ना उसमें पुट कर दिए हैं। एक्स का मान ये जो थर्टी आया वहाँ पुट करेंगे, फिर एक्स का मान यहाँ पुट करेंगे तो साठ हो जाएगा, फिर यहाँ पुट करेंगे तो कितना हो जाएगा नब्बे हो जाएगा, और साइन नब्बे का मान आपको पता है वन होता है, उसके वन बाई टू कॉमन ले लिए, ठीक है, तो आपका आंसर वन अनुपात रूट थ्री अनुपात और टू अनुपात आ गया। I hope आपको अच्छा लगा होगा। चलते हैं गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन पे। गाइज सोलह नंबर क्वेश्चन है, लिखा है कि ए बी सी में ए बराबर पाँच है, सी बराबर टू रूट टू है और एंगल बी दिया है फोर्टी फाइव, तो बी पूछ रहा है। तो कोसाइन फार्मूला आपको पता होना चाहिए गाइज क्या होता है, कॉस आपका बी ई स्क्वायर प्लस आपका C square minus B square बटा टू ए सी, ये आपको फार्मूला याद होना चाहिए तब ये क्वेश्चन बनेगा। तो कॉस बी कितना दिया है एंगल फोर्टी फाइव, ओके, और ई स्क्वायर गाइज कितना दिया है, पाँच का स्क्वायर गाइज पच्चीस, ओके, और ये दो का स्क्वायर चार, चार दूना आठ, इसका स्क्वायर करेंगे तो सी का स्क्वायर और ये बी का स्क्वायर वैसे ही रहने देते हैं, ओके, क्योंकि पूछ रहा है। ये हो जाएगा आपका पाँच दूना दस और दस, ठीक है, गुने टू रूट टू। और guys cos one forty five का मान कितना होता है, one, one by root two, okay, और पच्चीस आठ कितना होता है गाइज, पच्चीस आठ तैंतीस होता है, और ये आपका बी स्क्वायर, ये क्या इस कितना दो रूट दो से ये रूट दो गया, ओके, कोई दिक्कत नहीं। तो आप यहाँ पे क्या बच जाएगा गाइज, ये आपका दस ना बीस, तो ये आपका बीस बराबर इधर क्या बच गया, तैंतीस माइनस बी स्क्वायर। ये बी स्क्वायर भाई साहब इधर आएंगे और थर्टी माइनस बीस, जो आपका आंसर गाइज क्या होगा, बीस, ये तेरह, और ये रूट चढ़ जाएगा तो गाइज रूट तेरह आपका आंसर यहाँ पे होगा। गाइज कुछ नहीं किए, वो कोसाइन फार्मूला का यूज़ किए और आंसर मंगाए, कुछ नहीं करना है गाइज। देखिए कॉस फोर्टी फाइव का मान वन बाई रूट टू होता है, ये जिस तरह मान दिया है वैसे ही रख दिए हैं, ओके, और ये रूट टू से ये रूट टू कटा दिए हैं, ठीक है, तो टोटली कट गया आपका। और ये बीस कहाँ से आएगा इस, तो दस दूना बीस क्रॉस मल्टीप्लिकेशन गुना किए तो ये यहाँ बीस चला गया, और ये जो बच रहा है तैंतीस माइनस बी स्क्वायर, ये नीचे लिखा गया, ओके। अब गाइस क्या किया, ये बी स्क्वायर माइनस में था, इधर आए तो प्लस में हो गया, ओके, और ये थर्टी तो यहीं पे था, और ये बीस प्लस में था, इधर आए तो माइनस में हो गया, तो बी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा थर्टीन, और बी जब रूट चढ़ेगा तो रूट अंदर थर्टीन, जो कि आपका आंसर ए वाला दिया है गाइज। गाइज बहुत लंबा वीडियो नहीं करना है, ठीक है, आज तो छोड़ देते हैं और नेक्स्ट पार्ट में इसको किया जाएगा। ओके गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए thank you so much.